और पिता का भ्रूण इकट्ठा करके एक किसी अन्य महिला के गर्भ में डाल दिया जाता है, पर उस बच्चे की ना वो माँ है और ना ही उसके शराब का विज्ञापन नहीं कर सकते। पर आप इन कंपनीज ने इसी लूप होल का इस्तेमाल किया, एक कॉस्ट में दो ब्रांड एडवर्टाइज हो रहे हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और फ्रेंड्स, जो आपने थंबनेल में पढ़ा है वो बिल्कुल ठीक है। आज हम बात करेंगे Surrogate Marketing के बारे में। अब Surrogate Marketing के बारे में जानने से पहले सरोगेसी, Surrogate या सरोगेशन वर्ड को हम समझ लेते हैं। मेडिकल साइंस में एक टर्म होती है जिसमें एक महिला बच्चे को जन्म देने में सक्षम तो है, लेकिन शारीरिक विषमताओं के कारण या शरीर में किसी तरह की प्रॉब्लम के कारण वो यदि बच्चे को जन्म देगी तो उसकी मृत्यु होने की संभावना है। ऐसे में मेडिकल साइंस में एक टर्म होता है जिसमें माँ का भ्रूण और पिता का भ्रूण इकट्ठा करके एक किसी अन्य महिला के गर्भ में डाल दिया जाता है, जिससे वहाँ पर बच्चे का जन्म होता है। और वो माँ जो होती है जिसने उस बच्चे को जन्म दिया है उसको हम Surrogate मदर कहते हैं। Surrogate मदर का मतलब है कि उसने बच्चे को जन्म तो दिया है, पर उस बच्चे की ना वो माँ है और ना ही उसके संबंधित व्यक्ति को इस बच्चे का पिता है। बच्चे के माँ बाप तो कोई और हैं। यही बात Surrogate Marketing में की जाती है। अब Surrogate Marketing का जन्म कैसे हुआ, इस बात को हम समझ लेते हैं। सन 2003 से पहले हमारे देश में भारत सरकार ने विज्ञापन पर कोई प्रतिबंध नहीं लगा रखा था, इसीलिए शराब, तंबाकू, गुटखा, खैनी ऐसे प्रोडक्ट्स अपने आप को एडवर्टाइज करने के लिए बहुत अधिक विज्ञापन करते थे और आपने बहुत सारे विज्ञापन ऐसे देखे होंगे। 2003 में सरकार के ज्ञापन में एक बात आई कि गुटखा, तंबाकू, शराब, खैनी ऐसे प्रोडक्ट के विज्ञापन जो चल रहे हैं उसकी वजह से युवा जो हैं वो कैंसर का बहुत अधिक शिकार हो रहे हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक रूल पारित किया। उसमें कहा सन 2003 के बाद में क्या कहा कि cigarette and other tobacco products एक तरह से सारे के सारे प्रोहिबिटेड है, आप उसका विज्ञापन नहीं कर सकते। अब जो कंपनी हजारों लाखों करोड़ों रुपए उस प्रोडक्ट का advertisement करके मार्केट से ग्रैब कर रही है और लोगों को अपने प्रोडक्ट से अवेयर करा रही है, उसके सामने एक बहुत बड़ी समस्या आ गई कि भाई अब इस तरह के प्रोडक्ट का विज्ञापन नहीं किया सकता, तो अब करें क्या? इन्होंने इस्तेमाल किया सरोगेसी वर्ड का। इन्होंने सरोगेशन के सिस्टम को समझा और अपने प्रोडक्ट को एंडोर्स करना शुरू कर दिया सरोगेशन के थ्रू। अब ये सरोगेशन कैसे काम करता है और क्या होता है? कंपनीज को ये पता था कि 2003 के बाद गुटखा, तंबाकू, शराब, खैनी और इस तरह के जो मादक पदार्थ हैं उस पर पूर्णतः बैन लगा दिया गया, इसका विज्ञापन नहीं किया सकता। लेकिन अगर विज्ञापन नहीं होगा तो सेल नहीं होगी, और सेल नहीं होगी तो ये कंपनी ज़्यादा मुनाफा कैसे कमाएंगी? तो इन्होंने सरोगेसी का इस्तेमाल किया, मतलब ठीक उस ब्रांड के जैसे प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर दिए, जैसे ठीक उसकी पैकिंग, ठीक उसका सेम लोगो, सेम उसकी प्रेजेंस, लेकिन विज्ञापन करने का तरीका बिल्कुल बदल दिया। जैसे आप तंबाकू का विज्ञापन नहीं कर सकते पर आप इलायची का विज्ञापन कर सकते हैं। आप शराब का विज्ञापन नहीं कर सकते पर आप सोडा का विज्ञापन कर सकते हैं या कोल्ड ड्रिंक का विज्ञापन कर सकते हैं। इन कंपनीज ने इसी लूप होल का इस्तेमाल किया और एक नए तरीके का विज्ञापन मार्केट में लॉन्च कर दिया। जैसे प्रमोशन बाय एक्सटेंशन, आप किसी भी तरह से किंगफिशर की शराब का, बियर का विज्ञापन नहीं कर सकते, लेकिन कुछ तो ऐसा कर सकते हैं जहां किंगफिशर के ब्रांड की प्रमोशन होने लग जाए। तो किंगफिशर के मालिक विजय माल्या ने जो एयरलाइंस चलाते थे, एयरलाइंस का नाम ही किंगफिशर रख दिया और same logo, same design, same pattern से किंगफिशर पर advertisement करना शुरू किया। न्यूज़पेपर में ऐड आ रहा है, होर्डिंग्स में ऐड आ रहा है, एफएम पर आ रहा है, रेडियो पर आ रहा है, टीवी पर आ रहा है, आ, समाचार पत्र में आ रहा है, जहां भी आप देख रहे हो किंगफिशर का advertisement है। और जैसे ही ब्रांड रिकॉल करता है, किंगफिशर मतलब बियर, किंगफिशर मतलब चिल्ड बियर, तो इस तरह से इसको हम बोलते हैं प्रमोशन बाय एक्सटेंशन। इसका सहारा लिया सबसे पहले विजय माल्या ने अपने ब्रांड को प्रमोट करने के लिए अलग-अलग तरीके से, और उन्होंने किंगफिशर का आ, कैलेंडर निकाल दिया, एक रोल मॉडल्स को लेकर फोटोशूट करना शुरू कर दिया और वहां पर किंगफिशर के कैलेंडर की advertisement चल रही है। इनडायरेक्ट वे में वो किंगफिशर बियर की advertisement थी। यही बात हमने देखा है कि रॉयल चैलेंज, रॉयल चैलेंजर्स की एक टीम बना दी, आईपीएल में क्रिकेट टीम बना दी और ब्रांड का जो लोगो है वो भी सेम रखा गया। ये बात बहुत अधिक विवादों में भी आई कि कहीं ना कहीं इसको शराब का प्रमोशन माना जा रहा है, लेकिन जब वो केस हुआ तो जो उसका रिजल्ट आया वो विजय माल्या के फेवर में आया कि हो सकता है कि दो कंपनी के दो अलग-अलग प्रोडक्ट के नाम सेम हो, ब्रांड सेम हो और दोनों में से किसी को ऑब्जेक्शन नहीं है। अगर हम ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन के बारे में बोलें, क्योंकि रॉयल चैलेंज की जो शराब है वो बनाने वाली भी वही कंपनी है और रॉयल चैलेंज के नाम से जो क्रिकेट टीम बना रही है वो भी वही कंपनी है, तो ऑब्जेक्शन कौन करेगा? किंगफिशर एयरलाइंस कभी भी बियर पर ऑब्जेक्शन नहीं करेगी, बियर बनाने वाली कंपनी किंगफिशर एयरलाइन पर ऑब्जेक्ट नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि दोनों एक ही कंपनी है। ठीक इस तरह से आप देखते हैं बहुत अधिक advertisement आता है। आ, विमल,
बोलो जुबां केसरी।
अब जो जुबा केसरी का advertisement है वो पूर्ण रूप से एक तरह से पान मसाला का advertisement है, लेकिन यहाँ पर इलायची को प्रमोट किया जाता है। मतलब इसका जो लोगो है, इसका जो डिज़ाइन है, इसका जो पैटर्न है, इसको आ, जो इस तरह से डिज़ाइन किया गया है वो कैसे है, जैसे विमल का गुटखा होता है, है ना, और लेकिन यहाँ पर छोटा सा लिखा हुआ है इलायची, जिसकी वजह से इलायची का advertisement आप कर सकते हैं, पर इनडायरेक्ट वे में प्रमोट क्या हो रहा है, विमल का गुटखा, है ना। यही बात आप देख लें, पान मसाला,
पहचान कामयाबी की,
पान बहार, यही आप देख लें, कमला पसंद, अमिताभ बच्चन जैसा एक सुपरस्टार इसको एडवर्टाइज कर रहा है।
कमला पसंद।
और यहाँ पर इसी को हम बोलते हैं प्रमोशन बाय एसोसिएशन। अपने प्रोडक्ट को किसी दूसरे प्रोडक्ट से एसोसिएट कर दो ताकि कंज्यूमर के माइंड में ब्रांड की एक्विजिशन वही जाए जो आप पहुंचाना चाहते हैं। जैसे मैकडोनल्ड क्लब सोडा, सोडा का advertisement टीवी पर चल रहा है। जब सोडा का advertisement टीवी पर चल रहा है तो गवर्नमेंट को इसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है क्योंकि वो सोडे का advertisement है, शराब का विज्ञापन आप कर नहीं सकते, पर मैकडॉवल बनाने वाली शराब वाली कंपनी है जिससे उसका विज्ञापन तेजी से चल रहा है। तो ये वो तरीके रहे जिसकी वजह से एंडोर्समेंट चलता है। और आप बहुत सारे तरीके देख सकते हैं।
फ्रेंड्स, ये तो बात रही कि जिन विज्ञापनों पर बैन लगाया गया है, जिन प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करना प्रोहिबिटेड है, लेकिन आज बहुत सारी कंपनीज अपने ब्रांड को इसी फार्मूले से प्रमोट कर रही हैं। मैं आपको ऐसे फार्मूले बताऊंगा कि जो आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें तो आपके ऊपर भी गवर्नमेंट का कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, कोई लाइसेंसिंग लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी तरह का कोई चालान नहीं कटेगा, किसी तरह की कोई बाउंडेशन नहीं है, पर आप advertisement कर रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें प्रमोशन बाय एक्सटेंशन क्या होता है, आप देखेंगे क्रिकेट बैट एमआरएफ, बच्चे बचपन से ही कहना शुरू कर देते हैं कि एमआरएफ का बैट लूंगा, एमआरएफ का बैट लूंगा, एमआरएफ का बैट लूंगा, लेकिन क्या वो एमआरएफ का बैट है? नहीं, एमआरएफ का यहाँ पर ब्रांड एक्सटेंशन है। क्या कि उन्होंने एमआरएफ के बैट को क्रिकेटर के हाथ में दिया, जिसकी वजह से एमआरएफ का प्रमोशन हुआ, और एमआरएफ एक टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। ठीक इस तरह से आप सीएट का advertisement देख सकते हैं, या क्रिकेट टूर्नामेंट होने वाले जितने भी होते हैं, मैचेस होते हैं, वहाँ पर आईपीएल, ड्रीम इलेवन, ड्रीम इलेवन क्या है, एक तरह से सट्टा खेलने का एक प्लेटफॉर्म है, ऐप है, जहाँ पर क्रिकेट खिलाया जाता है और क्रिकेट प्लेग्राउंड में उसका advertisement चल रहा है। तो यहाँ पर एक तरह से इनडायरेक्ट वे में सट्टे को प्रमोट किया जा रहा है, और वैसे किसी भी तरह के इलीगल स्पेकुलेशन को आप प्रमोट नहीं कर सकते। तो ऐप के जरिए की गेमिंग ऐप है ये, है ना। अब Pepsi, Coke, Thums Up, McDonald number one, आप देखेंगे ये वो एडवर्टीजमेंट्स हैं जो एक्सटेंशन के माध्यम से किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ एग्जाम्पल आप देखें, प्रमोशन बाय एसोसिएशन। फ्रेंड्स, जरूरी नहीं है कि सैरोगेशन का मतलब केवल वही advertisement है जिन पर बैन लगा हुआ है। अगर आप इस फार्मूले का इस्तेमाल अपने बिजनेस में करते हैं तो कम बजट में आप अच्छे से advertisement कर सकते हैं। दो ब्रांड मिलकर एक तरह का advertisement करते हैं, उसको बोलते हैं प्रमोशन बाय एसोसिएशन। जैसे मैकडी का बर्गर, मैकडी का बर्गर प्लस कोक, इसका कॉम्बो बना हुआ है। जैसे वॉशिंग मशीन सैमसंग की और साथ में सर्फ एक्सेल, तो सर्फ एक्सेल और इनका आपस में टाई अप है जो मिलकर एक तरह से advertisement कर रहे हैं। ठीक इस तरह से जब कोक का टाई अप मैकडी से हो गया तो बर्गर किंग ने टाई अप कर लिया पेप्सी से। अब यहाँ पर एक कॉस्ट में दो ब्रांड एडवर्टाइज हो रहे हैं और वो उस ब्रांड की कॉस्ट को आपस में शेयर कर लेते हैं। ये तरीका है सैरोगेशन करने का, marketing करने का। अगर आप surrogate marketing करते हैं तो आप कम बजट में ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। अब आपके मन में यहाँ एक प्रश्न होना चाहिए कि सर ये जो marketing आपने बताई है ये तो बड़े-बड़े ब्रांड्स कर रहे हैं, हम स्मॉल स्केल पर ऐसा क्या करें कि हम सैरोगेशन का फार्मूला अपने बिजनेस में लगा सकें। ये समझना भी बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, आज आप अपने बिजनेस को एडवर्टाइज करने के लिए ना अलग-अलग तरह से एसोसिएशन एंड एग्जीक्यूशन भी कर सकते हैं। वो क्या है, जैसे आपने किसी यूट्यूब चैनल से टाई अप कर लिया, आप अपने आ, ऑटो पर, अपने थ्री व्हीलर पर, अपने कार पर, अपने बाइक पर आप उनको एडवर्टाइज कर रहे हैं और वो आपका प्रमोशनल advertisement अपने चैनल पर कर रहे हैं। इसके अलावा आपके सोसाइटी, आपके जोन, आपकी सिटी में बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। कभी जागरण समारोह, जागरण हो रहा है, या विशाल भंडारा हो रहा है, या पंद्रह अगस्त का सेलिब्रेशन हो रहा है, छब्बीस जनवरी सेलिब्रेशन हो रहा है, न्यू ईयर सेलिब्रेशन हो रहा है, तो बहुत सारे होर्डिंग्स लगते हैं। उन होर्डिंग्स में आप अपना advertisement दे सकते हैं। जैसे हमने देखो एक प्रोग्राम में अपना advertisement दिया, यहाँ क्या हुआ कि ये होर्डिंग्स कुछ समय के लिए लगते हैं और जो वहाँ की अथॉरिटी है वो भी उस पर कोई चालान नहीं काटती है, क्योंकि पता है दो तीन दिन का प्रोग्राम है, बाद में हट जाएगा। तो ये भी ब्रांड प्रमोशन करने का एक तरीका है। या आप पॉलिटिकल लीडर्स के बर्थडे, उनकी कोई अचीवमेंट, उसको शेयर कर सकते हैं, साथ में अपने ब्रांड को एडवर्टाइज कर सकते हैं। जैसे नरेंद्र मोदी जी का बर्थडे था तो हमने इसका बेनिफिट क्या लिया, हमने Metas lifestyle stainless steel model kitchen का advertisement इन पोस्टर्स के माध्यम से किया। हमने फिजिकल पोस्टर भी लगाए, डिजिटल पोस्टर भी सोशल मीडिया पर प्रमोट किए। अरविंद केजरीवाल जी का बर्थडे था तो हमने स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन का advertisement किया, होर्डिंग्स भी लगाए, पोस्टर्स भी लगाए, डिजिटल पर भी प्रमोट किया। तो होर्डिंग्स एंड पोस्टर एक तरह से इलीगल है, बैन है उस पर, क्योंकि आप कहीं ना कहीं सिटी को ख़राब कर रहे हैं। तो वहाँ पर जब आप देखते हैं पॉलिटिकल प्रमोशन हो रही है तो वहाँ पर कई बार ऑफिसर्स भी एक्शन लेने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। ठीक है, जब आपका बिजनेस इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए, इस तरीके के ज़रिए धीरे धीरे ग्रो करना चल जाए, तब आप कॉमर्शियल advertisement कर सकते हैं। आज हमारी कंपनी बहुत सारी जगह पर यूनिपोल्स लगाती है। यूनिपोल आपने लगे देखे होंगे रेड लाइट्स पर, आ, कहीं भी मेन सिटी में। इसके अलावा ये यूनिपोल्स के एग्जाम्पल्स हो गए। ब्रांड एसोसिएशन कर सकते हैं, कोई इवेंट हो रहा है, जैसे देखिए एक इवेंट था इंदौर में हमारा business and mind booster seminar, तो वहाँ पर लॉयंस क्लब ने हमारे साथ एसोसिएशन कर लिया है ना। और हम भी बहुत सारे इवेंट्स में अपने लोगों को प्रमोट करके, अपने ब्रांड को प्रमोट करके ब्रांड एंडोर्समेंट करते हैं। तो पावर ऑफ एसोसिएशन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे मैंने यूनिपोल बताया, ऐसे ही हम ऑटो advertisement करते हैं, ये भी एक तरीका है अपने ब्रांड को प्रमोट करने का। कहीं ना कहीं ये सैरोगेशन का पार्ट है। और अगर आप सही तरीके से सही मेथड को इंप्लीमेंट करते हैं ना, तो बड़े बड़े ब्रांड के सेलिब्रिटीज़, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ आपके साथ कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं किसी न किसी इवेंट में प्रेजेंस में होते हैं। हमने भी इस फार्मूले का इस्तेमाल किया बहुत सारे इवेंट्स में, बहुत सारे प्रोग्राम्स में, सेमिनार्स में, वर्कशॉप्स में, सोशल इवेंट में, ट्रेडिशनल इवेंट्स में हमने पार्टिसिपेट किया। और पार्टिसिपेशन के बाद हमने जो वहाँ पर सेलिब्रिटीज़ के साथ फ़ोटोज़ क्लिक हुए उनको अपने ब्रांड में इस्तेमाल किया। हाँ, लेकिन यहाँ ज़रूरी है ये भी मेंशन किया कि this award is taken by this person, given by this person to this person in this event, है ना। वॉल ऑफ फेम बनाकर भी आप उसको एडवर्टाइज कर सकते हैं। आप देख लीजिए, ये मेरा एक इवेंट था जिसमें मुकेश खन्ना जी, जो महाभारत में भीष्म पितामह बने थे, दलेर मेहंदी, बाबा रामदेव, अभी पुनिया जो अभी क्रिकेट सॉरी रेसलिंग में गोल्ड मेडल लेके आया। आप देखेंगे टीवी शोज़ में आते हैं काफ़ी सारे क्रिकेटर्स हैं, अमृता राव है, कई बार तो मेरे को नाम भी याद नहीं, नरेंद्र मोदी जी के साथ एक प्रोग्राम हमने किया, अमित शाह, जिमी शेरगिल, संग्राम सिंह, राजीव गुप्ता, जो भीम बनते थे, है ना, हमारे यहाँ के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, तो ये सारे सेलिब्रिटीज़ हैं और ऐसे सैकड़ों सेलिब्रिटीज़ के साथ हमारी कलेक्शन है, फोटो कलेक्शन है। अब इस फोटो कलेक्शन का इस्तेमाल हम surrogate marketing में करते हैं। कैसे कि भाई मेटास लाइफस्टाइल के सीईओ को सम्मानित किया इस व्यक्ति ने, या इस प्रोग्राम के माध्यम से मिले मेटास ओवरसीज लिमिटेड के सीईओ विद नरेंद्र मोदी जी। तो ये एक तरीका होता है जिससे आप surrogate marketing कर सकते हैं। आपको ये देखना है कि आपके बिजनेस में किस तरह से आप एसोसिएशन कर सकते हैं, किस तरह से ब्रांड का एक्सटेंशन कर सकते हैं। हाँ, ये जो यूट्यूब चैनल है ना, ये भी ब्रांड एक्सटेंशन का ही एक फार्मूला है। अगर आप देखें, मेरी कंपनी का ब्रांड है Metas lifestyle, Metas overseas limited, और मेरे चैनल का नाम क्या है? Doctor Amit Maheshwari Metas club. तो कहीं ना कहीं मेटास क्लब को, मेटास लाइफस्टाइल को प्रमोट करने के लिए भी हम सैरोगेशन का इस्तेमाल अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कर रहे हैं। इसके अलावा मेटास फिटनेस, जहां मैं अपनी फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस डालता हूं, तो वहां भी कहीं ना कहीं advertisement मेटास ब्रांड हो रहा है। इसके अलावा मेटास टॉक्स, जहां लोगों की सक्सेस स्टोरीज को हम शेयर करते हैं, स्टैंड अप कॉमेडियंस को इन्वाइट करके उनके लिए प्रोग्राम्स करते हैं, इवेंट्स करते हैं, है ना। तो वो भी आप ज़रूर देखें कि किस तरह से हम surrogate marketing का इस्तेमाल करते हैं। आप यदि खुद का चैनल नहीं बना पा रहे हैं तो बहुत सारे लोग जो यूट्यूबर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनके साथ टाई अप करके, एसोसिएशन करके, एक्सटेंशन करके आप अपने बिजनेस को आसानी से प्रमोट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़रूरत है कि ये सोचने की कि कम बजट में कैसे बड़ा विज्ञापन किया जा सकता है और कैसे किसी ना किसी इवेंट के माध्यम से कोई ना कोई इनडायरेक्ट प्रमोशन अपने ब्रांड की, अपने बिजनेस की की जा सकती है। अगर आप ये तरीके इस्तेमाल करते हैं तो आप भी बहुत स्मॉल स्केल से अपने बिजनेस को एडवर्टाइज करते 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 इस लेवल पर लेकर आ जाएंगे कि आप भी यूनिपोल, एफएम, टीवी, रेडियो, बड़े-बड़े न्यूज़पेपर्स, आर्टिकल्स के माध्यम से अपने आप को एडवर्टाइज कर पाएंगे। तो ज़रूरत है सभी चीज़ों को सीखने और समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। फ्रेंड्स, surrogate marketing को जब मैंने स्टडी किया था ना, उसके बाद से ही मैंने इस पर फोकस करना शुरू कर दिया और एक स्मॉल स्केल बिजनेस को हमें large scale Metas overseas limited company तक ले गए। ये सारी चीज़ें आप भी कर सकते हैं। जो बड़े-बड़े बिजनेस ओनर हैं वो बिजनेस के सीक्रेट्स किसी के साथ शेयर नहीं करते, और जब उस क्रम पर चलते चलते मैं भी अपने बिजनेस को मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी के रूप में स्थापित कर लिया, तब मैंने वो सारे सीक्रेट्स लोगों के सामने रखना शुरू किए। इसीलिए अपने बिजनेस टाइम से एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आप लोगों के लिए मैं बिजनेस वीडियोस बनाता हूँ। ज़रूरत है इन चीज़ों को सीखने की, समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।